Hello everyone and welcome back to my channel सो आट्रोटेस्ट्टोपिक इस इंटरुनाशनल नुंबर सिस्टम सो इंटरुनाशनल नुंबर सिस्टम से पहले में जानलेगते हैं क्या है इंडिन प्लेस वैल्यू चार्ट इससे पहले मैं जो पढ़ा है में नुंबर सिस्टम उसमें मैंने यह अलड़ी समझा चुके हैं अगर जिन्हों नहीं नहीं देखा हैं तो जाके पहला वीडियो चेक कर सकते हैं लेकिन फिर से मैं समझा देती हूं कि आप लोग का इनन प्लेस फैलू चार्ट है क्या हम लोग जानते हैं कि जैसे की होता है हमारा Ones $-10s $-100s $-10,000,्ал लैक्स 10 लैक्स करोर्स 10 करोर्स तो इसमें पिरेड आता है जो वन टेंस हंडरेड में होता है यह वन्स पिरेड होता है थाउजन में थाउजन पिरेड्स होता है लैक्स होता है करोर्स करोर्स होता है पर इंटरनेशनल प्लेस वैल्यू में कोई भी लैक्स पिरेड नहीं होता ह once period होता है, thousands होता है, millions होता है how, कैसे होता है, let's check once, tens, hundred, ये होगे once में आ गया period में फिर thousand, ten thousand, hundred thousand तो ये तीनो thousands में आ गया फिर आता है million, ten million, hundred million तो ये क्या होगे, millions में आ गया तो हमारे Indian place value chart में और international place value chart में difference ये है कि अगर हमारे पास, जैसे numbers है one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine ठीक है, और अगर हम इसे Indian place value और जैसे Indian place value chart में लिखना है तो कैसे लिखेंगे, तो पहले तुम number लिखने one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine पहले three के बाद, फिर after that, two, two के बाद हमारे पास क्यों जाएगा, कौमा जाएगा बद international system में place value अलग हो जाएगी क्या होगा, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine तो three three के बाद, one, two, three, one, two, three, यह है इस तरह से places हो जाएगी यहाँ पर ऐसे places होंगे और यहाँ पर three three के बाद हो जाएगा तो यही इसका पूरा difference है देखे, यह देखे, यहाँ पर three के बाद, फिर आफर थाउजन, फिर लैक्स, और क्रोज टू के बुक है और यहाँ पर देखे, इस gaps क्या होता है, पता चलता है, यहाँ पर three and three and three का है किस पिरिट्स में आ रहे हैं, बस यह difference है, और लिखने में भी यह difference है अब देखे, इस तरह से अगर exercises आती हैं, तो exercises हम कैसे करेंगे तो हमारे exercise में पहला है, जैसे write the following numbers international system and write their names तो सबसे पहले जो हमारा है, ए, उसको हम कैसे लिखेंगे सबसे पहले नमबर ही लिख लेंगे, three, two, five, four, seven, three, eight, five, three जैसे कि हमने आपको बताया है, कि three three के बाद यह दिखेंगे, कॉमा लग जाएगा ना भी लिखेंगे, space दे सकते हैं, लेकिन अभी ना आ रहे हैं, तो इस तरह से होगा पर उसके बाद हमें इंटरनेशनल सिस्टम में उसका नमबर बताना है, तो हम कैसे नमबर बताएंगे, देखें, और पस जैसे हैं, रफ फेपर ले ले लेता है, को भी नमबर है, रफ ना भी लेंगे तो ऐसे हम गिनते हैं, वन्स, टेंस, हंड्रेट, थाउजन, तिन थाउजन, क्रो, सुरी, यहां पर क्रोर नहीं आएगा, नलाएख आएगा, अगर हमें पढ़ना है तो क्या होगा, वन्स, टेंस, हंड्रेट, थाउजन, तिन थाउजन, हंड्रेट, थाउजन, मिलियन, टेन मिलियन, एन पहले हमारा आता है, देखिए हम लिख लेते हैं, once, tens, hundred, फिर ये एक category होगा, फिर ये thousand, फिर होगया, ten thousand, फिर होगया, hundred thousand, फिर होगया, one million, ten million, then hundred million, हम लोग ऐसे draw कर लेते हैं, ठीक है? हम हमें समझ में आ जाएगा, इस तरह से होगया, तो हमारे किस category में आ गया? देखिए, one, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three, three, two, five, four, seven, three, eight, five, three, तो हमारे किसे होगा, three hundred, twenty-five million में आ गया, four hundred, seventy-three thousand, and eight hundred, fifty-three, इस तरह से होगा, three hundred, twenty-five, four hundred, seventy-three, four hundred, seventy-three thousand, eight hundred and fifty-three, eight hundred fifty-three होजाएगा, देखिए, three hundred, twenty-five million, four hundred, seventy-three thousand, eight hundred fifty-three होगा, यह है, इसका अंसर होगा, इसी तरह से, बी, एन, सी, को कर भी लेते है, यह देखिए, वहते सिंपल है, अब इसमें सबसे पहले हम इसको सही से लिख लेंगे, कैसे लिखेंगे, देखिए, one, two, three, one, two, three, and one, तो one, space, two, seven, five, three, four, six, के पहले हम लोग ने, ऐसे लिख लिख लिया, फिर इसको हम लोग सही से लिखेंगे, नमबर में लिखेंगे, तो देखिए, three, यह three है, three, one, ten, hundred, thousand, ten, thousand, hundred, thousand, one, million, million होगा, तो यह one है, तो one million होगा, यहां से लिखते है, one million, अब देखिए, यह कहा है, two hundred seventy five, को में लगा रहे हैंगे, किस काटेग्री में है, थाउजन, three hundred forty six, यह इसका answer होगा, ठीक है, इसे तरह से next one करेंगे, हम लोग, देखिए, one, two, three, one, two, three, and two one, तो two one ऐसे लिखेंगे, फिर three, four, five, कॉमा भी लगा सकते हो, नहीं भी, और ऐसे, seven, two, seven, देखिए, यह one के प्लेस में आए, यह thousand के प्लेस में है, यह million में आए, लेकिन यह two है, तो twenty one million हो जाएगा, two, twenty, one, million, three, hundred, फॉर्टी फाइफ थाउजन सेवन हंड्रेड ट्वेंटी सेवन 21,345,727 इसका अंसर हो गया आप सबको समझ में आओ गया होगा बहुत ही सिंबल सा था बस लिखना आना चाहिए राइट इन फिगर्स यूजिंग इटरनेशनल सिस्टम नंबर्स देखिए अब हमें भी इसको कैसे करना जैसे हमने भी चार्ट बनाया था देखिए वनस, टेंस, अंडर्ड जैसी थाउजन की कटेगरी है यह फिमन मिलियन की कटेगरी है यह वाला हम भूल जाते हैं फिर इसके बाद हमें लिखना कैसे है अधिके 26 मिलियन है 26 मिलियन में तो टेंस में आए 26 मिलियन हो गया 253 200 100 में आ गया 1000 की कटेगरी है 253 1000 आ गया 144 26253 144 26 million हो गया 253 1000 में आ गया 1000 की कटेगर में होगा 144 सिंपल से था अब इसको ऐसे ही लिख लेंगे 26253 144 इसका हमारा आंसर हो गया ठीक है इसी तरह से हम टेबल ऐसे लिखेंगे और लिखना होगा उसे के अंदर लिखते रहेंगे अब 8 million है तो यूनिट वाले में million वाले group में गया है तो 8 है 80 हो तो 10 वाले में जाते है तो यहाँ प्लिख देंगे हम लोग देखे 8 ठीक है और 90,000 तो 100 में तो नहीं है तो 90 10 में आया है 90,000 होगे 90,000 यहाँ पर 90,000 के कटेगरी में आ गया ठीक है 90,000 40 and 4 फिर क्या होगा 400 and 400 में आ गया and 4 इधर आ गया तो क्या बचा 80 यहाँ पर जाँ जाँ खाली हो वाँ वाँ जीरो हो जागा 80,90,40 तो इसका क्या answer हो जाएगा तो देखे 3 के बाद और 3 के बाद इस तरह से हो जाएगा 8,000,090 404 यह इसका answer हो जाएगा ठीक है अब यह 300,000,000 देखे 300,000,000 100 में आया 3 अब दिखान से दिखने 300,000,000 में है तो million में आ जाएगा 300,000,000 and 9 9 होगा तो वो last में आ गया तो अब हम देखेंगे यहाँ पर कितने zeros हम लगा सकते हैं देखें बाके सब में कुछ नहीं है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Oh my God 7 zeros लगेंगे तो कैसे लगेंगे देखें यहाँ पर एक तीन के बाद यहाँ 300,000,000 यह हो गया हमारा आंसर इसका बहुत ही सिंपल से था अहीं होप आप सब को समझ में आगे होगे कैसा लिखना है फिर इसी तरह से आपको समदेश सकते हैं राइड दा फॉलिविंग नंबर्स इंडियन सिस्टम एंड इंटरनेशनल सिस्टम एंड राइड दियर नेम्स पहले हमें इसी इंडियन सिस्टम में लिखना है फिर हमें क्या करना है इसको इंटरनेशनल सिस्टम में लिखना है फिर उसका नाम लिखना है पाला सिस्टम भी से तो सबसे पहले लिख सकते हैं जासे कि हम यहाँ भी लिखते हैं चलिए स्टप ऐसे करते हैं इंडियन करते लिखते हैं तो सबसे पहले क्या लेगें जो हमार भी डिजिट है फिर पालब तो 3 के बाध चुप एप doesn't इसे स्पेस हो जाएगा तीन और तो अब हम में पता है कैसे लिखना अब इसको हम इसके नमबर नेम्स जैसे लिखते हैं तो नॉर्मली बन स्टेंस 100 थाउजन 10 थाउजन लैक तो 3 लैक हो जाएगा यहां पर 3 लैक 14 थाउजन 562 ठीक है 3 लैक स्वारी यह नहीं लगे खाएगा अपर 14 में 14 कि थाउजन 5 हंड्रेट कि 60 कि यह तो हमारा होगे इंटन फॉर्म अब हमारा होगा इंटर नेशनल सिस्टम इंटर इंटर नेशनल सिस्टम होगा ठीक है तो हमारा एगओ 3 के बाद होगा और फिर थी तो 3 फॉर एंट 5 जिक्स तो यह वन्स के पिरिद में आगए और यह थाउजन्स के पिरिद में आगए तो हमारा होगे 314 थाउजन्स ठीक है देखे 13,000 हो चेका फिर फिर फाइफ हंड्रेट और फाइफ हंड्रेट और फाइफ हंड्रेट सिक्स्टी टू लिए बहुत ही सिंबल सा था इसमें लैक्स में उसमें कैसे जब सेपरेट करा तो अपने आप ऐसे से चेंज हो गया 314,562 इसी तरह से एक नेक्स एक्जाम्पल है यह है इसको हम पहले ही इंडियन सिस्टम में लिखेंगे लिखें कितने हैं 1,2,3,then 2,then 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 2 तो हम ऐसे लिखेंगे 80,then 87,then 84 धियान से लिखते जाए फिर 5,8,and 2 देखेंगे ठीक है ऐसे लिखेंगे 3 के बाद फिर आफटर देट 2,2 डिजिट्स लिए हैं हम लिखेंगे यहां पर यहां पर होजए 80 कोड एटि कोडám हो गया 87 87 87 lakhs lakh ho ga it is a man like or 84 4,000 500 82 580 80 crore 87 lakhs 84,000 500 82 ho ga is cancer अब हमें इसको international system में लिखना है which is 3 के बाद देंगे 3 and then 3 के बाद 808 then 7, 8, 4 then 5, 8, 2 ठीक है आप सब को समझ में आया इस तरह से अब हम इसको लिखेंगे कैसे international system में देखिया इधर ही लिखेंगे 1, 10, 100,000, 10,000, 100,000 1,000,000, 10,000,000, 100,000 808,000,000 80,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 यह पिलिख लिएते हैं देखें पहला हुआ 808, 808 मिलियन है फिर उसके बाद मिलियन लगाएंगे फिर 784 लिखेंगे 784 होगा फिर उसका 1000, 1582 यही इसका आंसर होगा आई होप आप सको समझ में आए बहुत ही सिंपल था अगर आपको समझ में प्लीज लाइक करें और सस्प्राइब करें और तब तक अगले टेक केर और बाबाई